हेलो हाय एंड नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे। जो लास्ट मैंने वीडियो अपलोड की थी ना मेरे हॉस्पिटल कार्ड की, तो कुछ लोगों को लग रहा था कि नहीं आपका level 2 नहीं हुआ है, बट ऐसा कुछ नहीं है गाइज। अ, मेरे सारे ultrasounds हुए थे और मैंने पहले भी शेयर किया आप लोगों के साथ में। So here is my level 2 ultrasound, यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही क्लियरली मेंशन किया हुआ है level 2 ultrasound report. Level 2 को हम anomaly scan के नाम से भी जानते हैं। सो एल एम पी दस आठ दो हज़ार उन्नीस जैसे और ultrasounds में और बाकी सारी चीज़ों में भी आपने देखी है, लाइक मेरे हॉस्पिटल कार्ड में भी। सो, जो मेरा, अ, ये स्कैन हुआ था वो 19 weeks एंड 6 डेज पर हुआ था। यहाँ पे आप देखेंगे, अ, इस ultrasound में मेनली क्या चीज़ें देखी जाती है। इस ultrasound में मेनली चीज़ें देखी जाती हैं आपके बेबी के ऑर्गन्स, इंटरनल ऑर्गन्स और external organs, means, uh, kidney, stomach, like जो आपको फिजिकली अगर आप बच्चे को बाहर से देखते हैं तो आपको दिखाई देते हैं, लाइक उनकी नोज, लिप्स, हैंड्स, अ, ईयर, सारी चीज़ें, उनके पैर, हाथ, ये सारी चीज़ें आपको बहुत ही क्लियरली दिखाई देते हैं। बट जो इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं लाइक किडनी, लीवर, ये सारी चीज़ें भी इसी ultrasound में क्लियर हो जाती हैं। सो, यहाँ पर आप देखेंगे, अ, सिंगल लाइफ, मतलब कि जो मेरा बेबी है वो सिंगल, अ, बेबी है। हर स्कैन में आपको ये लाइन ज़रूर मिलेगी। अगर आपकी ट्विंस बेबी है तो ट्विंस और सिंगल बेबी है तो सिंगल। मैंने जैसे कि आपको बताया इस स्कैन में बहुत सारी चीज़ें दिखाई देती हैं। अ, सो यहाँ पे आप देखेंगे single live intrauterine pregnancy in variable presentation at the time of scan is noted. Fetal, sorry अगर आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है तो, fetal cardiac and limb movements as viewed under real time in scanning appear normal. Fetal heart, four chamber view, limbs, orbits, skull and spine appear normal. सारी चीजें देखी जाती हैं। फीटल की kidneys, stomach and urinary bladder are normal. Amniotic fluid is adequate and regularly distributed. जो एमनियोटिक फ्लूइड होता है उसका नॉर्मल रहना और रेगुलरली डिस्ट्रीब्यूटेड, मतलब कि रेगुलरली डिस्ट्रीब्यूट अच्छे से हो रहा है। Placenta is fundo anterior away from internal OS, retroplacenta area clear, fetal breathing movements and muscle tone is normal. Cervical length is normal, internal OS is close, the umbilical cord is normal. तो सारी चीजें नॉर्मल हैं इसमें। ये जो, अ, मेजरमेंट्स दी हुई हैं ये आपको डॉक्टर ही बहुत अच्छे से, अ, बता पाएँगे। जो कुछ चीज़ें मेनली होती हैं वो होती हैं fetal heart rate and Fetal estimated fetal weight. E F W का मतलब होता है एस्टिमेटेड फीटल वेट, जो कि है two nine seven grams plus minus, इसीलिए क्योंकि एक्चुअल में देखिए आप उसको वेट नहीं करते हैं, वो अप्रॉक्स ही बता पाते हैं। सो यहाँ पे आप ये चीज़ें देख सकते हैं। ई डी डी यहाँ पे eighteen five twenty twenty दी हुई है, बट जो मेरी बेबी, बेबी था वो फोर फाइव ट्वेंटी ट्वेंटी को आ चुका था। ये प्री प्लान्ड सिजेरियन था मेरा, एट अ टाइम नहीं हुआ था, प्री प्लान्ड था। सो प्री प्लान्ड में आप दो चार दस दिन ऊपर नीचे कर सकते हो अगर आपकी कोई प्रॉब्लम नहीं है तो। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ना, बाकी ये जो मेजर मेजरमेंट्स होती हैं वो भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती हैं। बाकी मैं आपको ये दिखा देती हूँ, जो स्कैन्स होते हैं ना उसमें सारी चीज़ें यहाँ पे बहुत अच्छे से मेंशन की होती है। देखिए फुट एंड टोज बहुत अच्छे से आपको दिखाई जाती हैं। बाकी सारी चीज़ें यूरिनरी ब्लेडर है जैसे कि, और क्या क्या चीज़ें यहाँ पे दी हुई है, ये देखिए किडनीज यहाँ पे आपको शो हुई हैं। ये सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से दिखाई देती हैं, हैंड एंड फिंगर्स। सो इस तरीके की रिपोर्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। मेनली जो होता है ना वो होता है कि आप फीटल वेट चेक कर पाए, फीटल हार्ट रेट देख पाए। दूसरी चीज़ कि आपके बेबी के इंटरनल एंड एक्सटर्नल ऑर्गन्स ठीक हैं या नहीं। सो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ना, लिप्स भी बहुत अच्छे से दिखाई दे रहे हैं। ये चीज़ें आपको यहाँ पे देखने में इतना अच्छा नहीं लगेगा, अगर आप प्रेग्नेंट हैं और स्क्रीन पर ये चीज़ें लाइव देखेंगे तो अलग ही एक्सपीरियंस मिलता है। यहाँ पे हार्ट बीट बहुत अच्छे से दिखाई गई है और ये कुछ भी फेक नहीं है। यहाँ पे आप मेरा नाम देख सकते हैं, ईडीडी यहाँ पे मेंशन की हुई है, बिल्कुल भी कोई चीज़ फेक नहीं है। सारे अल्ट्रासाउंड मेरे ही हैं, कुछ भी ऐसा नहीं है कि आपको लगेगा कि ऐसे ही किसी का भी उठाकर आपको दिखा रही हूँ मैं। सो, इसमें से कोई भी कोई क्यूरी हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा। थैंक यू सो मच, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।